Hey Guys, मेरा नाम है सोनू, आप देख रहे हैं Tech Mumbaikar और ये है Oppo की तरफ से एक brand new budget TWS earbud जिसका नाम है Oppo Enco Buds 2। अब मैंने लास्ट ईयर भी Oppo Enco Buds का REVIEW किया था और ये है उसका बड़ा भाई जो कि बहुत सारे चेंजेस के साथ में आता है और इस वीडियो में करने जा रहा हूँ उसकी Unboxing और एक Detailed REVIEW और आप सभी को बताऊँ कि ये बड्स कैसा है। सो अगर आप इसे लेने का प्लान कर रहे हैं और जानना चाहते हैं कि ये बड्स कैसा है, इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, गेमिंग कैसी है, कॉल क्वालिटी कैसी है, Battery Life कैसी है एंड ओवरऑल ये बड्स कैसा है अपनी प्राइस पॉइंट में, सब कुछ आप सभी को इस वीडियो में डिटेल में बताना हो तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक देखते रहना, साथ में इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर अभी तक आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करें तो बिहाइंड द सीन के लिए और इन्फॉर्मेटिव रील्स के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। And now let's start the video with the unboxing of Oppo Enco Buds 2। So guys, कुछ इस तरीके का व्हाइट कलर में आपको वहाँ पे Oppo Enco Buds 2 का बॉक्स देखने मिल जाता है। काफी प्लेन सा आपको वहाँ पे बॉक्स देखने मिल जाएगा और बैक साइड में आपको पे कुछ की हाईलाइटिंग फीचर्स मेंशन किए हुए दिखाई देंगे जिसके बारे में आगे वीडियो में बात करेंगे। बाकी जैसे आप बॉक्स को ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको वहाँ पे मेन ईयरबड्स देखने मिल जाता है जो कि काफी क्यूट सा यहाँ पे लग रहा है राउंड शेप में और साथ में बॉक्स के अंदर आपको एक यूजर मैनुअल गाइड और साथ में एक्स्ट्रा ये कर्व्स देखने मिल जाते हैं अलग अलग साइजेस के। कोई भी चार्जिंग केबल वगैरह आपको बॉक्स में देखने नहीं मिलता है लास्ट टाइम की तरह। बाकी इसके अलावा सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं इस ईयरबड्स की डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी को लेके। सो जो ईयरबड्स का डिजाइन है वो कहीं ना कहीं काफी यूनिक और काफी नया सा आपको वहाँ पे देखने मिलता है। अगर बात करूं पिछले जनरेशन की तो वहां पे जो ईयरबड्स था वो कुछ इस तरीके से आपको देखने मिलता था और साथ में छोटे से ईयरबड्स उसके अंदर आपको दिखाई देते थे, लेकिन ये वाला जो ईयरबड्स का केस है वो आपको पे राउंड शेप में देखने मिल जाएगा और साथ में ये काफी क्यूट लगता है। मैट फिनिशिंग में आपको ये फ्रंट और बैक साइड से देखने मिल जाएगा। Oppo का आपको पे शाइनिंग करता हुआ लोगो दिखाई देगा और साथ में बॉटम में आपको एक ग्लॉसी फिनिशिंग देखने मिल जाता है। और इसके अलावा जैसे आप इसके केस को ओपन करेंगे तो इन साइड आपको पे पेस्टल ब्लू कलर देखने मिल जाता है जो कि इसके साथ में काफी अच्छे से ब्लेंड होता है एंड जो ओवरऑल इसका डिजाइन है वो कहीं ना कहीं काफी यूनिक और काफी स्वीट सा लगता है। बाकी अगर बात करूं इसके हिंज की क्वालिटी की तो काफी अच्छी क्वालिटी आपको यहाँ पे देखने मिल जाती है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। जो केस की बिल्ड है वो कहीं ना कहीं काफी अच्छी मटेरियल के साथ में बनाया गया है और ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी इसके केस की वो आपको पे काफी बढ़िया देखने मिल जाएगी इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। बाकी इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पे इसके ईयरबड्स तो ईयरबड्स का डिजाइन आपको यहाँ पे कंप्लीटली चेंज दिखाई देगा जनरेशन 2 में। लास्ट टाइम आपको छोटे से ईयरबड्स दिखाई देते थे लेकिन इस बार जो आपको पे ईयरबड्स है उनमें स्टैम्प्स देखने मिल जाते हैं और ये लॉन्ग स्टैम्प्स के साथ में आते हैं और जो उनका डिजाइन है वो आपको पे काफी अच्छा देखने मिल जाता है। ये भी मैट फिनिशिंग के साथ में आते हैं और इसके बैक साइड में आपको पे ग्लॉसीनेस देखने मिल जाता है, लेफ्ट एंड राइट का इंडिकेशन देखने मिल जाएगा। और साथ में अगर बात करूं कानों में फिटिंग की तो ये काफी अच्छे से कानों में फिट हो जाते हैं, आपको पे कोई भी इशू नहीं होगा। फिटिंग काफी कंफर्टेबल है, काफी सही आपको कानों में देखने मिल जाएगी कुछ इस तरीके से। सो ओवरऑल अगर मैं बात करूं इस ईयरबड्स के डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी को लेकर तो बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है केस की भी और साथ में ईयरबड्स की, और साथ में आपको पे कोई भी एजेस वगैरह देखने नहीं मिलेगा। पूरा का पूरा केस आपको पे राउंड शेप में देखने मिल जाएगा और साथ में जो ईयरबड्स है वो भी आपको पे काफी स्वीट से काफी कर्वी से देखने मिल जाते हैं और जो overall design and build quality वो प्राइस के हिसाब से काफी सही देखने मिल जाता है Oppo Enco Buds 2 में। कनेक्टिविटी की बात करूं तो इस ईयरबड्स में आपको Bluetooth 5.2 का सपोर्ट देखने मिलता है जो कि काफी फास्ट है, काफी सीमलेसली आपके फोन के साथ में कनेक्ट हो जाता है। और इसी के साथ में अगर आपने एक बार अपने स्मार्टफोन के साथ में इसे पेयर कर लिया और नेक्स्ट टाइम जैसे आप इसके केस को खोलेंगे तो काफी इंस्टेंटली काफी तेजी से आपके स्मार्टफोन के साथ में कनेक्ट हो जाता है। तो Fast Pairing का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा इस ईयरबड्स में और जो साथ में कनेक्टिविटी वो भी आपको यहाँ पे अच्छी देखने मिल जाती है। इसके अलावा इन ईयरबड्स में आपको कॉलिंग के लिए माइक्स देखने मिल जाते हैं और साथ में AI Noise Cancellation देखने मिल जाता है जिसकी वजह से जो बैकग्राउंड की नॉइसेस है वो कुछ हद तक रिड्यूस हो जाती है। और अगर बात करूँ इसके माइक टेस्ट की,
सो गाइस अभी मैं हूँ आउटडोर में और अभी जो ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्टली इसके माइक के थ्रू हो रहा है और इस ईयरबड्स पे आपको AI powered noise cancellation देखने मिल जाता है, जिसकी वजह से जो बैकग्राउंड की थोड़ी बहुत नॉइसेस है वो रिड्यूस हो जाती है। सो आप लोग बताना कि जो इसके माइक की क्वालिटी के थ्रू जो ऑडियो आ रही है वो आप सभी को कैसी लग रही है। मैं आउटडोर में हूँ, थोड़ी बहुत नॉइसेस यहाँ पे है जिसे ये रिड्यूस कर देता है कुछ हद तक। बाकी आप लोग बताना कि जो इसके आउटडोर की ऑडियो क्वालिटी है वो कैसी है। और अगर बात करूँ इंडोर की,
तो करंटली जो ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्टली इसके माइक के थ्रू हो रहा है। मैं यहाँ पे बंद कमरे में आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के ओवरऑल एक्सपीरियंस आपको पे देखने मिलेगा इंडोर में और साथ में आउटडोर का तो आपने देखा ही। सो ओवरऑल कुछ इस तरह के इसके माइक के थ्रू एक्सपीरियंस देखने मिल जाएगा। बाकी आप लोग कमेंट करके बताना जिसके माइक की क्वालिटी है वो आप सभी को कैसी लगी। और गाइस इस प्राइस पॉइंट में इस ईयरबड्स में आपको ऐप सपोर्ट भी देखने मिल जाता है और इसके ऐप का नाम है हे मेलोडी। और जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह के आपको इंटरफेस देखने मिल जाता है। सामने आपको ईयरबड्स बना हुआ दिखाई देगा, साथ में आपको यहाँ पे बैटरी परसेंटेज दिखाई दे जाएगा केस का और साथ में दोनों ईयरबड्स का। इसके अलावा आपको पे Enco Live Sound Effect भी देखने मिल जाएगा, जहां पे आपको थ्री डिफरेंट मोड देखने मिल जाते हैं, जिसमें से फर्स्ट है ओरिजिनल मोड, यानी जो नॉर्मल आउटपुट आपको पे देखने मिलता है वो देखने मिल जाएगा। साथ में अगर आपको बेस बूस्टर चाहिए तो वो भी आपको पे देखने मिल जाता है। और इसके अलावा अगर आपको वोकल्स काफी ज्यादा पसंद है तो वो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं म्यूजिक के लिए। तो ये थ्री डिफरेंट प्रोफाइल्स आपको यहाँ पे देखने मिल जाते हैं म्यूजिक के लिए इस ऐप के थ्रू। बाकी आपको यहाँ पे Gaming Mode भी देखने मिल जाता है जो कि आप ऐप के थ्रू ऑन कर सकते हैं। और अगर बात करूँ गेमिंग एक्सपीरियंस की, तो जो सारे नॉर्मल गेम्स है वो यहाँ पे अच्छे से परफॉर्म कर जाते हैं। लेकिन अगर बात करूँ यहाँ पे मल्टीप्लेयर गेम्स की, जैसे कि BGMI और सीओडी, तो जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो आपको पे बेटर देखने मिल जाएगा और जो लेटेंसी वो आपको पे अच्छी देखने मिल जाएगी as compare to normal TWS earbud. इसके अलावा ये बड्स आते हैं फुल टच कंट्रोल के साथ में। और अगर बात करूं उनके टच कंट्रोल की, तो इन्हें आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं ऐप के थ्रू, जो कि काफी अच्छी बात है। इस प्राइस पॉइंट में आपको सिंपली इसके ऐप में जाना है, यहाँ पे आपको सारे के सारे कंट्रोल्स देखने मिल जाएंगे जिन्हें आप खुद से कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि सिंगल टच पे क्या होना चाहिए, डबल टैप में क्या होना चाहिए, ट्रिपल टैप में क्या होना चाहिए। और साथ में आपको वॉल्यूम कंट्रोल भी देखने मिल जाता है। नहीं अगर आप यहाँ पे टच एंड होल्ड करके रखते हैं तो जो वॉल्यूम है वो अप और डाउन चला जाता है कुछ इस तरीके से। सो Budget प्राइस में होने के बाद भी जो Oppo Enco Buds 2 है उनमें आपको टच कंट्रोल के साथ साथ में जो फंक्शंस है वो काफी अच्छे देखने मिल जाते हैं। इसके अलावा इस ईयरबड्स में आपको एक और यूनिक फीचर देखने मिल जाता है, यानी अगर आपने अपने स्मार्टफोन के साथ में इसे कनेक्ट किया हुआ है और अगर आप अपने ईयरबड्स पर डबल टैप करते हैं तो ये फोटोज को कैप्चर कर लेता है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखा देता हूँ कि ये यहाँ पे कैमरा ऑन है और मैं यहाँ पे डबल टैप करता हूँ तो आप देख सकते हैं दो सेकंड का टाइमर है और इसी के साथ में फोटोज इसने कैप्चर कर लिया है। तो अगर आप ऐसे कंडीशन में जहां पे आपको फोन थोड़ा सा दूर रख के एक ग्रुप फोटो लेना है तो आप इस ईयरबड्स की मदद से डबल टैप करके सिंपली फोटोज को कैप्चर कर पाएंगे। और गाइस इसी के साथ में अब बात कर लेते हैं Oppo Enco Buds 2 के साउंड क्वालिटी की। So first of all sound quality के लिए इस ईयरबड्स में आपको 10 mm का Titanium Drivers देखने मिल जाता है और साथ में एसबीसी और डबल एसी कोडेक दोनों का ही सपोर्ट देखने मिल जाता है, जो कि काफी सही चीज है इस प्राइस पॉइंट में। और अगर बात करूं साउंड क्वालिटी की, तो यार साउंड क्वालिटी काफी सही आपको पे इस प्राइस के हिसाब से देखने मिल जाता है, जो कि Oppo के सारे ईयरबड्स में आपको देखने मिलता है। लेकिन अगर बात करूं पर्टिकुलरली इस Oppo Enco Buds 2 की, तो जो लाउडनेस है वो आपको पे इनफ देखने मिल जाता है। मैं मोस्टली यहाँ पे 80 टू 90% तक ही इसे सुनता था, 100% पे जाने की जरूरत नहीं पड़ती थी, इतनी अच्छी आपको पे लाउडनेस देखने मिल जाएगी। साथ में जो क्लैरिटी वो भी आपको पे बेटर देखने मिल जाती है। इवन जो बैकग्राउंड के इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक वगैरह होते हैं वो भी क्लियरली आपको पे सुनाई दे जाते हैं। साथ में जो ट्रेबल्स का मिक्सचर है ओवरऑल साउंड के साथ में वो भी आपको पे अच्छा देखने मिल जाता है। और साथ में अगर आप बेस लवर है then definitely ये वाला ईयरबड्स आपको काफी ज्यादा पसंद आने वाला है। लेकिन अगर आपको बेस पसंद नहीं है तो भी आप यहाँ पे वोकल्स को ऑन करके जो उसके बेस है उसे कट आउट कर सकते हैं।
तो ओवरऑल जो साउंड क्वालिटी इस प्राइस के हिसाब से वो काफी सही देखने मिल जाती है और साथ में आपको पे थ्री डिफरेंट मोड देखने मिल जाएगा, उन्हें यूज करके आप साउंड क्वालिटी को अपने हिसाब से ट्यून कर सकते हैं। लेकिन अगर बात करूं ओवरऑल इसके साउंड क्वालिटी की तो प्राइस के हिसाब से जो उसकी साउंड क्वालिटी उससे मैं काफी ज्यादा इंप्रेस हुआ। इसके अलावा अगर बात करूं इसके Battery Life को लेके तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों ही ईयरबड्स में आपको फोर्टी फोर्टी एमएच और साथ में इसके केस में फोर सिक्सटी एमएच की बड़ी बैटरी देखने मिल जाती है। और अगर बात करूं प्रैक्टिकली इसके Battery Life को लेके तो अगर आप इसे सिंगल चार्ज में कंटिन्यूसली यूज करेंगे तो आपको यहाँ पे आराम से पांच से छह घंटे का Battery Life देखने मिल जाएगा इसके ईयरबड्स के थ्रू वन चार्ज में। और अगर आप इसके केस के साथ में यूज करते हैं तो आप दो से तीन बार इसे चार्ज कर पाएंगे। और दो दिन हो गए जब मैंने लास्ट टाइम इस ईयरबड्स को चार्ज किया था और तब से लेके अभी तक जो इसका बैटरी है वो यहाँ पे चलता आ रहा है। जो उसके केस के साथ में बैटरी है वो भी आपको पे अच्छी देखने मिल जाती है। और ओवरऑल अगर मैं बात करूं Battery Life की तो केस के साथ में अगर आपका हैवी यूज है तो आप यहाँ पे फुल डे आराम से, और साथ में अगर आपका मिक्स यूज है तो आपको यहाँ पे डेढ़ दिन का Battery Life देखने मिल जाएगा। सो इसके कंक्लूजन पे जाने से पहले इसकी प्राइसिंग के बारे में बात कर लेते हैं। वैसे मुझे लगा था कि ये बड टू थाउजेंड से ज्यादा की प्राइस पे लॉन्च होगा, लेकिन अगर बात करूं इसकी प्राइसिंग की तो जो इसकी प्राइसिंग रखी गई वो है वन सेवन डबल नाइन रुपीज यानी अठारह सौ रुपए और काफी अच्छी प्राइसिंग के साथ में इसे लॉन्च किया गया है। और अगर बात करूं मेरे वर्डिक्ट की तो ओवरऑल काफी अच्छा खासा पैकेज आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है इन ऑल डिपार्टमेंट। चाहे फिर मैं बात करूं डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की, साउंड क्वालिटी की, कॉलिंग की या फिर ओवरऑल इसके Battery Life को लेके, सब कुछ आपको पे काफी सही देखने मिल जाता है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। कुछ कॉन्स की बात करूं तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो गेमर्स है, जो हार्डकोर गेमर है, जो मल्टीप्लेयर गेम्स वगैरह खेलते रहते हैं, तो उनके लिए ये वाला ईयरबड्स रिकमेंड नहीं रहेगा। अगर आपको सिर्फ Gaming के लिए ईयरबड्स चाहिए तो जो मार्केट में ऑलरेडी Gaming ईयरबड्स है आप उन्हें बाय कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको म्यूजिक के साथ में Gaming भी चाहिए तो डेफिनेटली आप इसके लिए जा सकते हैं। बाकी इसके अलावा जिसके स्टैम्प की साइज है वो कुछ लोगों को थोड़ी सी बड़ी लग सकती है, लेकिन इसके अलावा जो ओवरऑल पैकेज आपको वहाँ पे देखने मिल जाता है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से वो काफी सही निकल के आता है। और गाइस इसी के साथ में इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आप सभी को ये बड्स पसंद आएगा, लेकिन स्टिल अगर आपको कोई डाउट या फिर क्वेश्चन है इस ईयरबड्स को लेके तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं उन सभी का आंसर करूंगा। बाकी इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में और कमेंट कर बताना कि आपको ये बड्स कैसे लगे और साथ में ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा। बाकी मैं ऐसे बहुत सारे वीडियोस लेके आता रहता हूँ, तो अगर आपको ऐसे और वीडियोस देखते हैं देन मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए और साथ में ऑल पे क्लिक कर लीजिए जिससे आपको आने वाले सारे वीडियोस को नोटिफिकेशन मिलते रहे। और मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।